Hi friends, आज शुरू करते हैं don't deserve it fanfiction के पार्ट थ्री। पिछले पार्ट में हमने सुना था कि विंग अपने फैमिली को याद करके बहुत ज़्यादा रो रहा था और वो जैसे ही जियांग चेंग को देखता है उसे गले लगाते हुए वो रोने लगता है। अब आगे की स्टोरी। विंग जियांग चेंग को पकड़कर रो रहा था, मगर उसे लगता था कि वो उसका बहम है। वो अभी अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा याद कर रहा था, इसलिए उसे ऐसा लग रहा है। मगर वो जैसे ही जियांग चेंग की स्ट्रिक्टली वॉइस सुनता है वो उसकी तरफ देखने लगता है। जियांग चेंग कहता है, विंग क्यों तुम रो रहे हो, क्या हुआ है तुम्हें? तो विंग उसे बस रोते हुए आंखों से बस उसे देख रहा था। जियांग चेंग कहता है, तुम मुझे घूरना बंद करो, अब बताओ क्या हुआ है, तुम क्यों रो रहे हो? जियांग चेंग जो बहुत ज़्यादा वरीड हो गया था। विंग कंफर्म करने के लिए वो उसके हाथों को पिंच करता है। तो जियांग चेंग दर्द से कहता है, क्या कर रहे हो तुम? तो विंग अब जो रो रहा था, अब उसकी आंखों से आंसू तो निकल रहा था, मगर वो खुशी के थे। वो उसे पकड़कर और ज़ोर से रोने लगता है। हमारा जो जियांग चेंग है वो तो गुस्सैल है, वो बस गुस्से से अपने दांते चबा रहा था क्योंकि विंग उसके कोई भी जवाब नहीं दे रहा है, वो बस रो रहा है। विंग जो धीरे धीरे अपने आप को शांत करता है और धीरे से कहता है, जियांग चेंग मैं तुम्हें देखकर बहुत ज़्यादा खुश हूँ, तुम्हें पता नहीं है मैं कितना ज़्यादा खुश हूँ। वैसे ही जीजे कैसे हैं अंकल और मैडम जियांग वो ठीक हैं? जियांग चेंग स्ट्रिक्टली वॉइस में कहता है, पहले तुम बताओ तुम क्यों रो रहे थे, तुम्हें किसने कुछ कहा है क्या? विंग कहता है, नहीं मैं बस तुम लोगों को बहुत ज़्यादा याद कर रहा था। ये बात पूरी सच नहीं था, मगर पूरा झूठ भी नहीं था। वो अभी अपने फैमिली को बहुत ज़्यादा याद कर रहा था। सिचेन जो थोड़े से दूर में खड़े होकर उन दोनों भाइयों का प्यार देख रहा था, उन दोनों को कहता है कि हम लोग अंदर जाकर बातें करें। विंग सिचेन को देखकर नोट करता है और वो तीनों जिंगसी की तरफ निकल जाते हैं। दूसरी तरफ वांग जी जो उन लोगों को देखकर वो बहुत ज़्यादा जेलस हो रहा था, वो विंग को जियांग चेंग के साथ ऐसे गले लगते हुए देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो वहाँ से गुस्से से चला जाता है। सिचेन उसे देख लिया था। इस तरफ जियांग चेंग जैसे ही जिंगसी के अंदर जाता है वो चारों तरफ देखकर बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है। वो विंग की तरफ देखते हुए कहता है, तुम यहाँ पर रहते हो? विंग कहता है, हाँ क्यों? जियांग चेंग कहता है, नहीं मुझे डाउट हो रहा है, ये कमरा इतना साफ सुथरा कैसे है, इसे वांग जी ने। तो विंग शर्माते हुए सर झुका लेता है। जियांग चेंग हंसने लगता है और वो सभी जाकर बैठ जाते हैं।
कुछ ही सेकंड में म्यांग्याओ उन सभी के लिए टी लेकर आता है और वो सभी पीने लगते हैं। तो विंग कहता है, जियांग चेंग तुम यहाँ पर कैसे? तो जियांग चेंग कहता है, सीजे की शादी अगले महीने है, मैं सबको निमंत्रण देने आया था। विंग कहता है, क्या पिकॉक के साथ सीजे खुश है? जियांग चेंग नोट करता है, मगर उसकी सुई एक ही जगह पर टिक गया था। वो कहता है, सीजे तो ठीक है, मगर तुम्हें क्या हुआ है, तुम क्यों रो रहे थे? विंग कहता है, कुछ नहीं, मैंने कहा ना मुझे तुम लोगों की याद आ रहा था इसलिए मैं रो रहा था। जियांग चेंग उसकी बातों पर कन्विंस नहीं होता क्योंकि उसे पता है विंग इतनी छोटी सी बातों पर इतना ज़्यादा नहीं रोएगा। उसकी माँ ने उसे कितना मारा है मगर वो इस तरह कभी भी नहीं रोया है। शायद यहाँ पर कुछ हुआ है जो वो बता नहीं रहा है।
जियांग
चेंग उसे ग्लेयर देते हुए फिर से पूछने लगता है। मैंग्याओ सिचन को इशारा देते हुए कहता है, हमें यहाँ से जाना चाहिए, और वो उन लोगों से एक्सक्यूज लेकर वहाँ से चले जाते हैं। विंग उसे किसी तरह समझा लिया था। जियांग चेंग अच्छी तरह तो कन्विंस नहीं हुआ था कि, मगर वो इतना समझ गया था कि विंग उसे अभी नहीं बताने वाला है। दूसरी तरफ वांग जी जो जिंगसी के थोड़े से ही दूर में खड़ा होकर बस उन लोगों के हंसने की आवाज़ सुन रहा था। उन लोगों की बातें क्लियरली उसे सुनाई नहीं दे रहा था, मगर जियांग चेंग और उनके हंसने की आवाज़ उसे अच्छी तरह सुनाई दे रहा था। तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से से अपने बिचन को टाइटली पकड़ लेता है। सिचेन जो जिंगसी के बाहर आकर वांग जी के पास आ जाता है, उसे पास आकर कहता है, वांग जी क्या हुआ है, तुम इतना ज़्यादा गुस्सा क्यों हो? वांग जी कुछ नहीं कहता। तो सिचेन कहता है, वांग जी वो दोनों भाई हैं। मगर वांग जी कहता है, नहीं वो दोनों सिबलिंग नहीं है, अंकल जियांग ने उसे गोद लिया है। तो सिचेन कहता है, हाँ इसीलिए तो कह रहा हूँ, वो दोनों बचपन से एक साथ ही बड़े हुए हैं, तो दोनों भाई हुए ना। वांग जी गुस्से से उसकी तरफ देखने लगता है। तो सिचेन कहता है, वांग जी तुम इसलिए गुस्सा नहीं हो कि वो जियांग चेंग के साथ बातें कर रहा है, मुझे लगता है तुम्हारे मन में और कुछ बातें चल रहा है, मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ तुम्हारे और आनिंग के बीच में कुछ भी ठीक नहीं है। वांग जी अपना सर झुका लेता है और वो नीचे की तरफ देखने लगता है। सिचेन समझ गया था कि वांग जी अब कुछ भी नहीं कहने वाला है। वो कहता है, वांग जी समय रहते सब कुछ ठीक कर लो, कहीं तुम्हारे हाथ से फिसल ना जाए। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। वांग जी अपने मन में सोचते हुए कहता है, क्या ठीक करूँ, मुझे पता भी नहीं है कि कहाँ से शुरू करूँ। अब हमें पास्ट की बातें दिखाई जाता है कि वांग जी विंग पर उतना ज़्यादा गुस्सा क्यों है।
शादी के वक्त एक मेड आकर वांगजी से कहता है, सेकंड मास्टर लैन आपको मैडम लैन बुला रहे हैं। वांगजी मेड से कुछ भी बिना पूछे वो साउजी के पास चला जाता है, क्योंकि वो अपनी साउजी से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। अपनी माँ के बाद वो किससे प्यार किया है तो वो है उसकी साउजी, जो उसे माँ के जैसे प्यार देते हैं। वो मैरिज हॉल से कुछ दूर आगे आने के बाद वो देखता है कि एक पेड़ के पास जिनजुआन और लिंग और उसके साउजी तीनों खड़े होकर बातें कर रहे थे। जिनजुआन जो रो रहा था, लिंग उसे समझा रहा था। मैंग्याओ कहता है, भाई क्या हुआ, तुम क्यों रो रहे हो? लिंग कहती है, पता नहीं, इतनी देर से मैं बस पूछे जा रहा हूँ, मगर वो बताता नहीं है। जिनजुआन कहता है, मेरा प्यार, मैं जिसे प्यार करता था वांगजी उसे छीन लिया। मैंग्याओ उसकी बातें नहीं समझ पा रहा था कि उसका भाई क्या कह रहा है। जिनजुआन कहता है कि विंग और मैं एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, मगर वांगजी ने फोर्सफुली शादी कर ली। मैंग्याओ पूरी तरह शौक हो जाता है। वो कहता है, ऐसा नहीं है, ये बस एक अरेंज मैरिज है जो दोनों फैमिली ने डिसाइड किया है, वांगजी को कुछ भी नहीं पता है। लिंग शौक होते हुए कहता है, भाई ये क्या कह रहे हो, तुम पागल हो गए हो क्या? तुम्हें पता नहीं है विंग नी हुसैन से प्यार करता था, इसीलिए तो नी हुसैन शादी अटेंड करने के लिए नहीं आया, और आप कह रहे हैं आप एक दूसरे से प्यार कर रहे थे। जिनजुआन कहता है, नहीं, हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, नी हुसैन तो हमारा बस एक दोस्त है। लिंग कहती है, नहीं भाई, ऐसा नहीं हो सकता, नी हुसैन से मैंने खुद बातें की थी, उसने ही कहा था। कुछ देर साइलेंट रहने के बाद लिंग कहती है, भाई मुझे लगता है विंग तुम दोनों के साथ खेल रहा था, उसे पता है कि वो एक नौकर का बेटा है, वो एक नौकर से ही शादी करेगा, इसीलिए वो तुम दोनों को फंसा लिया। और जब वांगजी का रिश्ता आया उसने हाँ कर दिया, बिना कुछ कहे बिना कुछ करे, जो इतना बड़ा उसके पास रिश्ता आ गया था। तो मैंग्याओ गुस्सा हो जाता है, कहता है मैं अभी अंदर जाकर सबको सच्चाई बता दूंगा। उन लोगों की बातें सुनकर वांगजी गुस्से से मैरिज हॉल के अंदर आता है, चाहता था सबके सामने उनकी सच्चाई बताए, मगर वो अपने अंकल की तरफ देख रहा था जो बहुत ज़्यादा खुश थे, उसके भाई बहुत ज़्यादा खुश था, इसलिए वांगजी कुछ नहीं कहता, वो चुप रहता है। अब प्रेजेंट की बात है। वांगजी अपने मन में सोचते हुए कहता है कि मैंने उस दिन उसे अपने रूल्स के पास लेकर गया था कि वो सब कुछ याद कर ले कि वो पहले प्यार से मिलना वो गलत है, उनसे मिलना नहीं चाहिए, मगर उसने तो मुझसे ही मिलना छोड़ दिया, मुझसे बातें करना छोड़ दिया। इस तरफ जियांग चेंग और विंग बातें में इतने ज़्यादा मशगूल हो गए थे कि उन्हें पता भी नहीं चला कि जियांग चेंग का जाने का वक्त हो गया है। जियांग चेंग कहता है, विंग अब मुझे जाना पड़ेगा।
तो विंग थोड़ा सा दुखी हो जाता है। फिर भी वो प्यारी सी मुस्कुराहट देकर अपने भाई को विदाई करता है। जैसे ही उसका भाई उसके आंखों से थोड़ा थोड़ा करके उजल होता है, उसके होठों की मुस्कुराहट भी वैसे ही थोड़ा थोड़ा करके गायब हो जाता है। विंग जो अपने भाई को जाते हुए देख रहा था, वो सोचता है, भाई पहले मुस्कुराने की वजह तुम दोनों थे, मगर यहाँ पर तो मेरा मुस्कुराना ही गुनाह है, तो मैं किसके लिए मुस्कुराऊँ। उसके दिल में दर्द सा होने लगता है और वो अपने रूम के अंदर जाकर वो दरवाज़ा नॉक करके रोने लगता है। वांगजी जो ये सब कुछ देख रहा था, वो फिर से ये सब कुछ के बारे में गलत समझ लेता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाता है। एक दिन मैंग्याऊ और विंग खाना बना रहे थे तो विंग कहता है, आज आप इतना ज़्यादा खुश क्यों हैं? आपके घर वाले आने वाले हैं निमंत्रण देने के लिए। मैंग्याऊ नोट करता है तो विंग बड़े से मुस्कुराहट देते हुए कहता है, अच्छा लगता है ना जब अपने भाई बहन से मिलने पर। मैंग्याऊ बड़ी सी मुस्कुराहट देते हुए कहता है, हाँ तुमने ठीक कहा। और उनकी तरफ देखते हुए कहता है, तुम दोनों कब जाने वाले हो? तो विंग दुखी हो जाता है, नीचे की तरफ देखते हुए कहता है, पता नहीं। अब हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है जब जियांग चेंग ने कहा था कि उसे जाने के लिए, विंग ने उसे पूछा था, क्या मैडम जियांग खुश होंगे? तो जियांग चेंग दूसरी तरफ मुंह कर लिया था। विंग अच्छे से समझ गया था कि मैडम जियांग कभी भी नहीं चाहते कि वो कभी भी जियांग कबीला जाए। मैंग्याओ विंग का नाम लेता है तो विंग अपने ख्यालों से वापस आता है, कहता है, पता नहीं कब जाने वाले हैं। मैंग्याओ नोट करता है और दोनों के बीच कुछ देर के लिए साइलेंट हो जाता है। साइलेंट तोड़ते हुए मैंग्याओ पूछता है, आनिंग तुमने कभी मेरे दोनों भाई से मिले हो? तो विंग उसकी तरफ देखने लगता है और कुछ देर सोचने के बाद कहता है, हाँ वो जब छोटे थे मैंने उन्हें दूर से देखा था। आपको तो पता है आपके बड़े भाई के साथ मेरी सीजे की शादी बचपन में ही तय हो गया था, इसलिए वो दोनों भाई कभी कभार हमारे कबीले घूमने के लिए आया करते थे। मैंग्याओ कहता है, ओ तो फिर तुम सभी बचपन में एक साथ खेला करते थे। विंग कहता है, नहीं मैं उन लोगों के साथ कभी भी नहीं खेला। तो मैंग्याओ कहता है, क्यों? विंग कुछ कहे उससे पहले एक मेड आकर कहता है, फर्स्ट मैडम लन आपके भाई यहाँ पर आए हैं। तो मैंग्याओ खुशी से वहाँ से चला जाता है। वहाँ पर बस विंग खड़ा हुआ था अपने बचपन की यादों में। अब हम फ्लैशबैक दिखाया जाता है जब पर एक छोटा सा बच्चा एक कमरे में खिड़की के बाहर देख रहा था। बाहर उसका भाई जाओ चैंग और उसके सीजे और जिन कबीले के दोनों ब्रदर्स बाहर खेल रहे थे। वो बस अंदर दुखी मन से उन लोगों की तरफ देख रहा था, क्योंकि मैडम जियांग ने उसे स्ट्रिक्टली मना किया था कि उन लोगों के सामने आने के लिए। जिन जिक्सन कहता है, जाओ चैंग तुम्हारा और एक भाई है ना, उसे बुलाओ ना, हम लोग साथ में मिलकर खेलेंगे।
जिनजुआन कहता है, हाँ उसे बुलाओ ना, मैंने सुना है वो एक ओमेगा है और फिर कल्टीवेशन दुनिया का मोस्ट ब्यूटीफुल ओमेगा है, उसे बुलाओ, हम भी देखें कि वो कितने ज़्यादा खूबसूरत है। मैडम जियांग जो उन लोगों के पास आकर कहता है, नहीं वो यहाँ पर नहीं है, वो बाज़ार गया है और आप दोनों को आपके कबीले लौटना पड़ेगा, आपके कबीले से बुलावा आया है। अंदर जो विंग खिड़की के पास उन लोगों को छुपके से देख रहा था और सुन रहा था। कुछ देर बाद उसके दरवाजे को नॉक की जाती है। जैसे ही वो खोलता है वो देखता है सामने मैडम जियांग है जो उसे गुस्से से देख रहे हैं। कुछ ही सेकंड में उस पर एक प्रहार सा होता है जो जिडियन से था, जो उसे अंदर से छिंचोड़ के रख देता है। उसे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। वो कुछ बोले उससे पहले उसे बहुत ज़्यादा मार पड़ चुका था। उसके भाई बहन वो अपनी माँ के पैर पे पकड़ कर रोने लगते हैं, माँ उसे छोड़ दो, वो छोटा सा है, उसने कोई गलती नहीं की। मैडम जियांग और दो तीन बार विंग को मारते हुए कहते हैं, तुम सबसे ज़्यादा खूबसूरत नहीं हो, मेरी बेटी सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। विंग मुंह से खून निकल रहा था, वो अभी कुछ कहने के हालत में भी नहीं था। वो बस अपने मन में सोचता है कि मेरी सीजे दुनिया से बेस्ट है, वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। यहीं पर ही फ्लैशबैक ख़त्म हो जाता है। विंग जो अपने फ्रेश एयर लेने के लिए किचन रूम से बाहर अपने फेवरेट प्लेस गार्डन की तरफ चला जाता है। कुछ देर बाद जिनजुआन विंग से मिलने आता है। विंग उसे पहली नज़र में ही पहचान गया था, तो वो उसे ग्रीट करता है। जिनजुआन उसे ग्रीट करते हुए कहता है, मैंने जैसे सुना था तुम वैसे ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो। विंग हंसने लगता है और वो दोनों ऐसे कुछ देर बातें करने लगते हैं। दूसरी तरफ मैंग्याओ जो अपने भाई को ढूंढ रहा था और प्रे कर रहा था जिससे वो आनिंग के पास ना जाए, क्योंकि उसे पता है यदि उन दोनों को साथ में वांगजी ने देख लिया तो वांगजी फिर से गुस्सा हो जाएगा। वो शादी के वाले दिनों को याद करने लगता है कि उस दिन क्या हुआ था। जैसे ही वांगजी ने उन तीनों को बातें करते हुए देखा था तो वो गुस्से से मैरिज हॉल के अंदर चला आया था, मगर जैसे ही वो जिनजुआन की तरफ देखता है जो बिटरेटली मुस्कुराने लगता है और लिंग भी बड़ी जोर से हंसने लगता है। मेंग्याओ कुछ भी नहीं समझ पाता, अपने दोनों भाई बहन को देखकर पूछता है क्या हुआ। दोनों एक साथ कहते हैं हमने रिवेंज ले लिया। मेंग्याओ गुस्से से कहता है क्या? तो जिनजुआन कहता है हाँ, उसने मेरी बहन को ठुकरा कर बहुत ज़्यादा दुखी किया था, अब उसका रिवेंज मैंने ले लिया। ये बात सोचते हुए मैंग्याओ गार्डन की तरफ चला जाता है। वो देखता है विंग और उसके भाई जिनजुआन दोनों हंस के बातें कर रहे थे। वो बस प्रे कर रहा था जैसे वांगजी उन दोनों को ना देख ले, मगर वो देखता है कि वांगजी उन दोनों को गुस्से से देख रहा है। दूसरी तरफ वांगजी जो गुस्से से उन दोनों को देख रहा था, बस इंतज़ार कर रहा था कि जिनजुआन कैसे वहाँ से चले जाए। जैसे ही वो चला जाता है, वो विंग को कलाई को पकड़कर खींचते हुए अपने जिंगसी की तरफ ले जाता है और उसे उसे रूम में लेकर उसे वहीं से दूर फेंक देता है। आज का पार्ट मैं यहीं पर ही ख़त्म करता हूँ। अब आगे देखेंगे कि वांगजी का गुस्सा और उसकी जेलस क्या लाता है। आप लोगों का मेरा ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और subscribe कर दीजिएगा। Thanks for watching.